हेलो गाइस, मैं प्रदीप और आप देख रहे हैं Rooftop Garden. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ ऐसे कुछ फ्लावरिंग प्लांट के बारे में जो मुफ्त का पौधा है। मतलब अगर आप एक बार आपके गार्डन में इन सब पौधों को ग्रो कर लिए तो आने वाले हर साल मुफ्त पे आपको ये सब पौधा कॉन्टीन्यूअसली मिलता रहेगा। मेरा बोलने का मतलब ये है कि अगर आपके प्लांट ड्राई भी हो जाए तो नेक्स्ट ईयर से ये प्लांट सीड से अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। तो ऐसे कुछ प्लांट्स के बारे में मैं शेयर करूंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो इस लिस्ट पे सबसे पहले है एडेनियम। एडेनियम एक बहुत ही लो केयरिंग प्लांट है। इस पे बहुत अच्छे से बहुत सारे फूल खिलते हैं, कई सारे वैरायटी इस पे भी आते हैं। तो इस प्लांट का एक खासियत है, इसके अंदर जो सीड पॉट बनते हैं वो पकने के बाद सीड पॉट से बहुत सारे सीड्स निकल कर अपने आप ही बहुत सारे प्लांट बन जाता है। इसके लिए आपको ना ही सीडलिंग करने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे आपको बहुत सारे प्लांट हर साल मिलता रहेगा बिना किसी मेहनत किए। तो अगर आप बिगिनर्स हैं और अगर आप चाहते हैं ऐसा ही कुछ प्लांट ग्रो करना जिसे ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत ना हो, तो आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं और आपको आने वाले समय में बहुत सारे प्लांट मिल जाएगा मुफ्त पे। नेक्स्ट प्लांट है क्रैनबेरी हिबिस्कस। ये भी एक ऐसा पौधा है जिसे आप अगर एक बार आपके गार्डन में ग्रो कर लिए तो सीड से हर साल आपको नए नए मल्टीपल बहुत सारे प्लांट मिलता रहेगा। जैसे कि इस साल मुझे 10 से 12 प्लांट मिल चुका है और मैं दो साल पहले इसे ग्रो किया था, उसके बाद हर साल इस प्लांट को मुझे मुफ्त पे ही मिल जाता है। प्लांट ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रहते हैं, लेकिन मरने से पहले ही आपको बहुत सारी सीड्स मिल जाएंगे जिससे आप बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं मुफ्त पे। तो इन तो इस पौधे से तो इस पौधे पे जो फूल खिलते हैं बहुत सुंदर लगता है देखने में और इसके पत्ते भी लगते हैं बहुत खूबसूरत, जैसे कि आपके सामने है। मैपल लीव्स प्लांट के भी नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट प्लांट है साइप्रस वाइन, जिसे गणेश वाइन और तरुलता के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही छोटा सा फूल खिलता है और लीव्स भी बहुत ही खूबसूरत है देखने में। ये भी सीड से बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी मल्टीप्लाई हो जाते हैं, ऑलमोस्ट पूरे साल भर फ्लावरिंग कर सकता है। तो इस प्लांट को आप आपके गार्डन में ज़रूर एक बार ग्रो कर लीजिए। ये एक सीजनल प्लांट है जिसमें मार्च से अक्टूबर तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। इसके अलावा ये जैसे कि मैं बताया पूरे साल भर ही फ्लावरिंग कर सकता है। एक फुल वाइन टाइप प्लांट है, छः से आठ इंच पॉट के अंदर बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाता है और कभी भी इसके ऊपर पेस्ट का अटैक नहीं होता है। सिर्फ आप इसे थोड़ी बहुत सनलाइट और थोड़ी बहुत वाटरिंग करके बहुत सारे छोटे छोटे से फूल पा सकते हैं।
लिस्ट पे नेक्स्ट प्लांट है मून फ्लावर। ये भी एक फुल वाइन टाइप प्लांट है, पूरे साल भर जिंदा रहते हैं और इस प्लांट को आप एक बार ज़रूर आपके गार्डन में ग्रो कर लीजिए, क्योंकि केयर करने की ज़रूरत नहीं है इसे। आप बस प्लांट को ग्रो करने के बाद हर साल आपको ऐसे ही नए नए से बहुत सारे प्लांट मिल सकता है और आप इसे हैंग भी कर सकते हो। कभी भी पेस्ट का अटैक इसके ऊपर नहीं लगता है। इस लिस्ट पे नेक्स्ट प्लांट है भिनका। बहुत ही कॉमन प्लांट है, सबके घर में ही रहते हैं। हाइब्रिड और देसी दो तरीके की भिनका मिलते हैं और बहुत सारे कलर्स पे पाए जाते हैं। ये भी एक मुफ्त पे मिलने वाला प्लांट है। एक बार आप कहीं से एक प्लांट लगा दो तो हर साल आपको नए नए से प्लांट मिलता रहेगा। नेक्स्ट प्लांट है अपराजिता। अपराजिता के दो तरीके की फूल खिलते हैं, जैसे कि डबल पेटल और सिंगल पेटल। इसके अलावा पिंक, ब्लू और वाइट कलर में मिलता है। एक वाइन टाइप प्लांट है, इसे भी आप आपके गार्डन में ज़रूर ग्रो कीजिए। अगर आप बिगिनर्स हैं तो बहुत ही अच्छे से, बहुत ही कम केयर किए आपको बहुत सारे फूल मिल सकता है। एक फुल वाइन टाइप प्लांट है और बहुत सारे फूल खिलते हैं अभी गर्मी और बरसात के मौसम में। तो इस प्लांट को आपको एक बार ग्रो करने की ज़रूरत है और हर साल आपको नए नए से बहुत सारे प्लांट मिलता रहेगा, जिसे आपको कभी भी ग्रो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट है सनफ्लावर। यह है देसी सनफ्लावर। इसे भी ग्रो करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक बार इसे ग्रो कर लिए तो हर साल आपको नए नए से प्लांट मिलता रहेगा। जैसे कि मेरे पास अभी भी दो चार प्लांट है जिसको मैं इस साल ग्रो नहीं किया था। तीन साल पहले मैं एक बार प्लांट नर्सरी से ख़रीद कर लाया था, उसके बाद हर साल मुझे प्लांट मिल जाता है। अगर आप सीडलिंग करना चाहते हैं तो जनवरी पे इसके सीडलिंग कर दीजिए, तो मार्च के एंड से ही फ्लावरिंग मिलता रहेगा। नेक्स्ट प्लांट है हरसिंगार, जिसे इस बंगाली में सिउली और परिजात के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही खूबसूरत सुगंध मिलता है इससे। ये भी एक मुफ्त में मिलने वाला प्लांट है। आप एक बार ग्रो करने के बाद हर साल आपको बहुत सारे प्लांट मिल जाएगा। मेरे पास इतने सारे प्लांट हो गए थे जिसे मुझे उखाड़ कर फेंकना पड़ा, तो इतने सारे प्लांट आपको मिल सकता है। मेरे प्लांट एक छोटे से पॉट के अंदर लगा हुआ है और बहुत सारे फूल खिलते हैं हर साल विंटर सीजन में। तो फ्रेंड्स, ये था कुछ बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट जिसे आपको बस एक बार एक साल ग्रो करने की ज़रूरत है। आने वाले हर साल आपको मुफ्त में ऐसा पौधा मिलता रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर उसको लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।